हाय एवरीवन, वेलकम है आपका समत किचन में। हमारी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती होती आज क्या बने, आज घर में क्या बनेगा, तो उसके लिए मैं आज आपको बताती हूँ। आज आप बनाएं सोया कीमा मटर, जो कि वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों को ही बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं।
सोयाबीन मटर कीमा बनाने के लिए ये मैंने लिया है एक कटोरी सोयाबीन ग्रैन्यूल्स। ये छोटे वाले पार्ट्स में आता है, बिल्कुल क्रश्ड आते हैं, कीमे की तरह बिल्कुल होता है ये। और इसको आप ले लें और इसको डाल दें एक बड़े कटोरे में और उसमें डाल दें गर्म पानी बिल्कुल। तो इसको हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे जिससे ये सॉफ्ट हो जाएगा।
पाँच मिनट हो गया, अब हम इसका सारा पानी छान लेंगे एक बड़ी छन्नी में डाल के और इसको अलग रख देंगे ताकि इसका पानी निकल जाए।
सोयाबीन कीमा मटर के लिए यहाँ पे लिया हूँ मैंने ये सोयाबीन कीमा, जिसको कि उबाल के और छान के रख लिया, जो कि मैं आपको प्रोसेस दिखा चुकी हूँ पहले ही। और ये है हमारा आधा कटोरी मटर, फ्रोज़न मटर है ये। और ये है अदरक लहसुन कुचला हुआ, और ये है गरम मसाला आधा चम्मच, दो कटे हरे मिर्च और नमक, हरी धनिया कटी हुई, पिसी हुई प्याज आधी, और ये यहाँ पे कटी हुई प्याज, वो भी आधी कटी प्याज है। अगर आपकी प्याज छोटी है तो उसको पूरा ले लीजिए। और ये है हमारे खड़े मसाले, जिसमें कि ज़ीरा लिया है, एक बड़ी इलायची है, और ये आधा इंच का टुकड़ा है दालचीनी का, और दो छोटे पत्ते। और ये है पाउडर्ड मसाले, जिसमें कि है हल्दी, मिर्चा आधी चम्मच है दोनों, और ये है धनिया एक छोटा चम्मच। चलिए बनाना शुरू करते
एक बड़ा चम्मच तेल लेके इसको गरम कर लेंगे। तेल गरम होने के बाद हम डालेंगे इसमें अपने खड़े मसाले, जिसमें कि ज़ीरा, दालचीनी, बड़ी इलायची और पत्ता, ये सब डाल दिया। इसको थोड़ी देर तल जान देंगे। ये गरम मसाला थोड़ा तल चुका है, अब हम डालेंगे इसमें प्याज। प्याज को थोड़ी गुलाबी होने तक तलेंगे। ये सारा प्रोसेस हम हाई हीट में करेंगे ताकि जल्दी हो जाए। अब डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको भी एक मिनट तक भूनेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम ये अपना पिसा हुआ प्याज। इससे ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी, फाइन ग्रेवी बनेगी। साथ इसमें ही डालेंगे अपने पाउडर्ड मसाले। और डालेंगे एक चम्मच नमक। और अब इनको भून लेंगे सारे मसालों को। इनको अच्छी तरह भून लेंगे ताकि इनकी हल्दी की और लहसुन अदरक की सबकी महक निकल जाए और अच्छी भुनी भुनी खुशबू आने लगे। थोड़ा सा पानी डाल के भून लें, करीब दो चम्मच। ये मैंने वही प्याज वाली कटोरी में पानी ले लिया, जो प्याज बची थी वो भी आ गई इसमें, और इसको हम भून लेते हैं। थोड़ी देर मीडियम आंच पे इसको पकने देते हैं और चला चला के भून लेते हैं।
जब मसालों से अच्छी खुशबू आने लगे और पानी पूरा जल जाए, इसका मतलब ये मसाला भुन गया और तेल भी दिखाई देने लगा है। देखिए, ये तेल भी दिखाई देने लगा, इसका मतलब मसाला हमारा भुन गया है। अब इसमें हम डाल देंगे अपना ये बॉईल किया हुआ सोयाबीन का कीमा, ये डाल दीजिए इसमें। और इसका बिल्कुल मटन जैसे कीमे का टेस्ट आएगा। और इसको भी भून लेंगे साथ साथ। इसमें डालेंगे मटर और ये कटी हरी मिर्च। कटी हरी मिर्च ऑप्शनल है, आप चाहें तो हटा भी सकते हैं। साथ अब इसमें डाल देंगे गरम मसाला, भून लेंगे एक मिनट तक। और इसके बाद इसकी आंच धीमी करके इसको ढाँक देंगे और इसको करीब पाँच मिनट तक पकने देंगे धीमी आंच पे। पाँच मिनट हो चुके हैं और अब हम इसको खोलते हैं। ये देखिए, और इसको चेक चेक करते हैं मटर गला है कि नहीं गला। ये देखिए मटर सॉफ्ट हो गया है, मटर भी गल गया। अब हम इसको भून लेंगे और इसका एक्स्ट्रा पानी जल जाए और रेडी हो जाए खाने के लिए। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया और इसको भून लेते हैं। और बस ये हमारा नॉनवेज की तरह वाला बिल्कुल सोयाबीन मटर कीमा रेडी है, जो कहीं से भी नॉनवेज के टेस्ट से कम नहीं है और बहुत ही यमी है। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। तो ये है हमारा सोयाबीन मटर कीमा, जो कि बनाने में है बहुत आसान और टेस्ट में है लाजवाब। इसको आप लंच बॉक्स में भी पैक कर सकते हैं। तो आप इसको खा सकते हैं रोटी, पराठे, पूरी, किसी भी चीज़ के साथ जो आपको पसंद हो। हर किसी के साथ ये बहुत टेस्ट लाजवाब करेगा, अमेजिंग टेस्ट है इसका। तो इसको आप ट्राई ज़रूर करें और मुझे बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करिए और करिए समत किचन को सब्सक्राइब।